आजादी का Amrit Mahotsav.
आजादी का सफर आकाशवाणी के साथ। भारत का गौरवशाली स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी समाचार आपके लिए प्रतिदिन इस संग्राम की एक झलक लेकर आता है।
एक महान समाज सुधारक और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के सबसे प्रतिष्ठित प्रतिनिधियों में से एक Annie Besant का जन्म 1 अक्टूबर 1847 को लंदन में हुआ था। वो तत्कालीन सांसद चार्ल्स ब्रेडलॉ के नेतृत्व में स्वतंत्र विचार और कट्टरपंथी आंदोलनों में शामिल थीं।
Annie Besant श्रमिक संघ, राष्ट्रीय शिक्षा, महिलाओं को मतदान का अधिकार और जन्म नियंत्रण जैसे अग्रणी विचारों की पक्षधर थीं। अठारह सौ नवासी में Annie Besant थियोसोफिकल सोसाइटी में शामिल हुई, जो कर्म और पुनर्जन्म के हिंदू विचारों पर आधारित एक धार्मिक आंदोलन था। उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रतिनिधित्व किया।
नम नमा वसन्त देवि जगतवन्दिते। प्रज्वलिते ज्ञानज्योति सकलजनहिते। नम नमा वसन्त देवि जगतवन्दिते।
Annie Besant 1893 में भारत आईं और उन्हें यहाँ की मिट्टी से प्यार हो गया। वे महिलाओं की स्वतंत्रता, शिक्षा और विशेष रूप से उनके भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के पक्ष में खड़ी थीं। महात्मा गांधी ने एक बार Annie Besant के बारे में कहा था, उन्होंने भारतीय लोगों को गहरी नींद से जगाया है। उन्होंने लोकमान्य तिलक के साथ 1916 में होम रूल लीग की सह स्थापना की, जिसका उद्देश्य भारत में लोकतंत्र और साम्राज्य के भीतर प्रभुत्व के लिए अभियान चलाना था।
जून 1917 में ब्रिटिश साम्राज्य ने Annie Besant को जब गिरफ्तार किया तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने इसका कड़ा विरोध किया। सितंबर 1917 में जब बेसेंट को रिहा किया गया तो देश भर से लोगों की भीड़ ने उनका स्वागत किया। बाद में दिसंबर 1917 में उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया।
Annie Besant ने 1916 में दरभंगा के महाराजा रामेश्वर सिंह, बनारस के महाराजा प्रभु नारायण सिंह, मदन मोहन मालवीय और सुंदरलाल की सहायता से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की। बाद में उन्होंने 1922 में हैदराबाद राष्ट्रीय कॉलेजिएट बोर्ड भारत की स्थापना में भी सहायता की। 20 सितंबर 1933 को चेन्नई में Annie Besant का निधन हो गया।
Raghupathi Venkataratnam Naidu का जन्म 1 अक्टूबर अठारह को आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम में हुआ था। उनके पिता रघुपति अप्पाया नायडू सेना में सूबेदार थे और वे चंद्रपुर में रहते थे। इससे Raghupathi Venkataratnam को हिंदी, उर्दू और फारसी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करने में मदद मिली। उन्होंने मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से स्नातक किया। उन्होंने मद्रास विश्वविद्यालय से एमए और एलटी पूरा करने के लिए आगे की शिक्षा जारी रखी।
Raghupathi Venkataratnam ने लोगों को ईमानदार नागरिक के रूप में प्रशिक्षित करने के लिए अठारह सौ इक्यानवे में सामाजिक शुद्धता संघ की स्थापना की। उन्होंने छुआछात के उन्मूलन और अनुसूचित जातियों के उत्थान के लिए काम किया और उनके लिए एक अनाथालय तथा एक छात्रावास की स्थापना की। Raghupathi Venkataratnam ने आंध्र में देवदासी प्रथा के उन्मूलन के लिए प्रयास किए और काफी हद तक इसमें सफल भी हुए।
Raghupathi Venkataratnam ने विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा दिया और महिला शिक्षा को प्रोत्साहित किया। उन्होंने आंध्र में ब्रह्म समाज आंदोलन को आगे बढ़ाया। इन सभी सामाजिक सुधारों के कारण उन्हें वीर सलिंगम पंथुलू के बाद आंध्र के दूसरे महान समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है। Raghupathi Venkataratnam ने 26 मई उन्नीस को अंतिम सांस ली।
आज ही के दिन Hridya Nath Kunzru का जन्म वर्ष अठारह सौ सतासी में हुआ था। वो एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और जानी मानी हस्ती थे। हृदयनाथ लगभग चार दशक तक प्रांतीय और केंद्रीय स्तर पर विभिन्न विधायी निकायों में सेवारत एक अनुभवी सांसद भी थे।
वे भारत की संविधान सभा के सदस्य रहे। उनकी अंतर्राष्ट्रीय मामलों में भी गहरी दिलचस्पी थी। Hridaynath Indian Council of World Affairs और Indian School of International Studies के सह संस्थापक भी थे। Hridya Nath Kunzru ने 3 अप्रैल 1978 को अंतिम सांस ली।
इसके साथ ही आजादी का सफर आकाशवाणी समाचार के संग श्रृंखला का ये अंक समाप्त हुआ। मिलते हैं कल अगली कड़ी में।